क्या कभी आपने सोचा है कि क्या हो यदि किसी नन्हे मासूम की जिन्दगी के कीमत साड़े सत्रा करोड रुपे हो और ऐसे माबाब जो अपने मासूम बच्चे को पचाना पा रहे हो और वह नन्ना मासूम किसी ऐसी बिमारी से जूज रहा हो जिसको वह मैसूस तो कर पा रहा है लेकिन बया करने में ऐसा मर्थ है जी हाँ ऐसे है कुछ घबर निकल कर सामने आ रही है मेरट के कदवाई नगर में रह रहे एक परिवार से जहां 11 महीने के मासूम महमद जैन को लेकर पूरा परिवार चिंतित है क्योंकि बच्चे को स्पाइनल मस्कुलर टाइप वन नामंग बिमारी हो गई है यह बिमारी हजारों लाखों बच्चों में से किसी एक को होती है इस बिमारी में मास पेसिया कमजोर होने के साथ साथ सांस लेने में दिक्कत होने लगती है और धीरे धीरे बच्चा कमजोर होता चला जाता है और चलने में ऐसा मर्थ हो जाता है बात केवल यहीं खतम नहीं होती कि बच्चे को यह जानलेवा बिमारी है बलकि बात शुरू यहां से होती है कि इस बिमारी से निजात पाने का केवल एक ही रास्ता है और वह रास्ता है इंजेक्शन और इस इंजेक्शन की कीमत हजारों लाखों रुपियों में नहीं बलकि साड़े सत्रा करोड रुपे है पिता मुहम्मद इशाद ने बताया कि 11 महीने का ये बच्चा दुरलब जानलेवा बिमारी से पीरित है और उनके मुताबिक जैन बिमारी की उस स्टेज में है जिसमें जीवित रहने के लिए 7-8 महीने का समय उसके पास बचा हुआ है उन्होंने बताया कि 2 साल की उम्मर से पहले बच्चे को ये इंजेक्शन लगना जरूरी है जिसके चलते उन्होंने शासन प्रसासन को चिठी लिखी है जिलादीकारी को ग्यापन दिया है और साथ ही साथ सांसद राजेंद्र अगवाल के जरिये स्वास्ते मंत्राले को पत्र लिखा है उन्होंने उन्हें आश्वासन दिया है कि एक महीने में लगबग उनको पता चल जाएगा कि इंजेक्शन लगेगा या नहीं उन्होंने मोदी और योगी सरकार से गुहा लगाई है कि वे उनके बच्चे को जीवित रखने में मदद करे और आम जनता से भी लगातार माता पिता अपील कर रहे है कि उनकी मदद करे ताकि इस जानलिवा बिमारी से जूज रहे बच्चे की जान बचाई जा सके इसमें बच्चे की मास पेशियां काम नहीं करती है और बच्चा धीरे-धीरे सास लेने के परेशानी होने लगती है इस बीमारी में कीमता नगबत 17 करों लोगे है पदो साल तक को लग जाना चाहिए यह तो कि दिविप दो साल बार जीविप नहीं हें अभी बच्च्छा करुद कतम साल का है अभी बच्छा 11 महीने का है मीक्रापक सटक्रा माइन भी हमारे पास मैक्सिमम्ट 10 महीने 1 तक है 3-110 ऐस तरिया न गज़ा हैं हाँ हाँ इंजेक्शन का लगबग जब इंजेक्शन लगता है तो सोला सब वीस हफतों में उसका रिजल्ट आता है लगबग दो महीने में उसका रिजल्ट आता है तो इसको इंजेक्शन उनका कहना यह है कि सास साथ महीने में इसको इंजेक्शन लग जाना चाहिए तो इस सरकार से और यूपी सरकार से हम अपील करते हैं कि वह हमारे बच्चे के लिए इलाज बुहीं अगर आएं जी अभी तीन दिन पहले सहारन कुर में एक भोदेव शर्मा की नाम से एक बच्चा था जिसको यही सेम बिमार इती ऐसे में टाइप मन योगी सरकान ने उसको सपोर्ट किया और उस बच्चे को इंजेक्शन दिलाया और बच्चा बिल्कुल स्वस्त है मैं देखिए मैं तो बहुत मिडल प्लास फैमली से हूँ मेरी इंकम भी इतनी नहीं है मैं अगर अपने सब कुछ दाव पर लगा वे नहीं हूं तो भी मैं मतलब यह अमाउंट कलेक्ट नहीं कर पाऊंगा यह बिना भारस सरकार के योगी सरकार के सही हो के बिना नहीं हो सक मेरी आशा है कि वो मुझे सही हो दें अगर कुछ लोग अधी पढ़कर आगे आना चाहें आपके संपर करना चाहें तो कि मेरा मोबाइल नंबर है ट्रिपल नाइन सेवन एट सिक्स सैवन एट सैवन नाइन मेरत उत्तर परदेश के मेरत जिले से हूँ कि बड़े आदमी को आप कहना चाहते हो कि आपकी हल्प करी जाए जिस तरह भी मोमें हुई या पिर अलग जो बस मेरा मेरी ये अपील है कि जो बड़ी बड़ी एंजियो चल रही है हमारे भारत में मेरा उन से भी अपील है कि वो हमारे बच्चे के लिए सहयोग दें और अ थोड़ा थोड़ा कॉंट्रिबूशन भी अगर वो देते हैं तो हमारे बच्चे को इंजेक्शन मिल सकता है और जैन को बचाया जा सकता है